नमस्कार दोस्तों, आपने जिस train का टिकट बुक करवाया है, यदि वह अपने तय समय से तीन घंटे या इससे ज़्यादा लेट हो जाती है तो आप अपना टिकट कैंसिल करवा सकते हैं। आपको टिकट का पूरा अमाउंट रिफंड मिलेगा। इसके लिए आपको रेलवे कैंसिलेशन के साथ ही टिकट डिपॉजिट रिसिप्ट टीडीआर देना होगा। 200 किलोमीटर तक डिस्टेंस है तो आपको तीन घंटे पहले अप्लाई करना होगा। वहीं डिस्टेंस अगर 201 से 500 किलोमीटर तक का है तो 6 घंटे का समय आपको मिलता है। वहीं आप 500 किलोमीटर से ज़्यादा तक का डिस्टेंस में ट्रैवल कर रहे हैं तो 12 घंटे का समय आपको मिल सकता है। रेलवे ने अभी ये नए नियम जारी किए हैं और हम आशा करते हैं ये आपको पता होने चाहिए। आरएसी टिकट कैंसिल कराने के लिए train के डिपार्चर टाइम से 30 मिनट पहले तक टिकट कैंसिल कराने पर कैंसिलेशन चार्ज काटने के बाद रिफंड वापस मिलता है। अगर आपके पास ई टिकट है और अगर train कैंसिल हो जाती है तो इसके लिए टीडीआर फाइल करने की ज़रूरत नहीं है, वो आपके वॉलेट में अपने आप ऐड हो जाएगा। अगर आपका टिकट काउंटर से लिया गया है तो आपका टिकट काउंटर से ही रिफंड होगा, ये बात हमेशा ध्यान रखें। आईआरसीटीसी ने तत्काल के लिए पेमेंट की नई सुविधा ई पेमेंटर के साथ मिलकर काम शुरू किया है। इसके जरिए टिकट बुक कराने के बाद आपको पेमेंट करने के लिए सुविधा मिलती है। ई पेमेंटर के तहत टिकट बुक कराने के बाद पेमेंट करने के लिए 14 दिनों का समय आपको मिलता है। हम आशा करते हैं जानकारी आपके लिए लाभप्रद सिद्ध हुई होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।